नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel biology GK classes में। हम मूत्र निर्माण की क्रियाविधि के विषय में अध्ययन कर रहे थे, जिसके अंतर्गत पिछले वीडियो में हमने मूत्र निर्माण की क्रियाविधि को तीन चरणों में विभक्त किया था। पहला चरण था परानिस्यंदन, दूसरा वरणात्मक पुनः अवशोषण और तीसरा स्रावण। परानिस्यंदन यानी कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के विषय में हमने पिछले वीडियो में अध्ययन कर लिया था, जिसमें हमने बात की कि जो प्लाज्मा में घुलित पदार्थ होते हैं वो केशिका गुच्छ की झिल्ली के माध्यम से छन करके बोमन संपुट की गुहा में आ जाते हैं, जिसमें कुछ आवश्यक पदार्थ होते हैं और कुछ उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। इन सभी के विषय में हमने पिछले वीडियो में बात कर ली थी। आज इससे आगे हम जो मूत्र निर्माण की क्रियाविधि में सेकंड चरण आता है, जिसमें वरणात्मक पुनः अवशोषण और स्रावण तीसरा चरण, इन दोनों के विषय में आज इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे। यह वीडियो 12th class के जो BIOLOGY के स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनके अलावा जो जितने भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे उनमें NEET, REET और अन्य जितने भी compitation exam हैं, उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिए और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मूत्र निर्माण की क्रियाविधि, और जिसमें दूसरा चरण आता है वरणात्मक पुनः अवशोषण या Salective Re absorbation. देखो, सबसे पहले हम इस चित्र के माध्यम से पूरी प्रोसेस समझ लेते हैं, फिर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनते हैं वो इसके मा-, इसके अंदर हम लिख लेंगे। वरणात्मक पुनः अवशोषण, देखो इसका नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसे पदार्थ जो निस्यंद के अंदर चले गए हैं उनका हमारे शरीर के लिए आवश्यक होते हैं और इनका अवशोषण करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ तक हमने क्रिया देख ली थी। बोमन संपुट के अंदर प्लाज्मा में घुलित जो पदार्थ होते हैं, जिनमें कौन-कौन से पदार्थ हो सकते हैं, जल हो सकता है। देखो यहाँ पर हम देख सकते हैं जल है, सोडियम क्लोराइड आयन है, पोटे, आ, बाइकार्बोनेट आयन है, हाइड्रोजन आयन है, यूरिया, ग्लूकोज, एमिनो एसिड, कुछ ड्रग्स यानी कि औषधियाँ वगैरह हैं, विटामिन्स हैं, वसी अम्ल हैं, ये सभी पदार्थ हैं वो इस निस्यंद के अंदर पाए जाते हैं जो हमारे ग्लोमेरुलर निस्यंद होता है, यानी कि बोमन संपुट की गुहा में छन करके जो पदार्थ आते हैं उनमें ये सभी पदार्थ पाए जाते हैं। तो हमें इस टॉपिक के अंदर यानी कि वरणात्मक पुनः अवशोषण में इन पदार्थों में जो हमारे लिए आवश्यक होते हैं उन पदार्थों का हमें अवशोषण करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि समीपस्थ कुंडलित नलिका में कौन-कौन से पदार्थ का अवशोषण होता है। देखो टोटल जो निस्यंद आता है, जो निस्यंद आता है उस निस्यंद का 60 से 80% पदार्थों का अवशोषण है वो पीसीटी में होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। अब कौन-कौन से पदार्थ हैं हम उनकी बात कर लेते हैं। तो इसमें जो अवशोषण होता है उसकी बात करें तो देखो एमिनो एसिड का अवशोषण है वो समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। इसके अलावा हम बात करें जो ग्लूकोज होता है उस ग्लूकोज का अवशोषण समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। और जो वसीय अम्ल होते हैं, इसके अलावा जो विटामिन होते हैं, इन विटामिन का अवशोषण भी किसमें होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। इसके अलावा हम बात करें जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं उनमें सोडियम क्लोराइड आयन हो जाएंगी, जल है, बाइकार्बोनेट आयन है, पोटेशियम आयन है, और इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर आपका हो जाएगा जो फॉस्फेट आयन है उसका अवशोषण भी इसी भाग में होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में। देखो समीपस्थ कुंडलित नलिका में 60 से 80 प्रतिशत पदार्थों का अवशोषण होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि यहाँ की जो भित्ति है उस भित्ति में सूक्ष्मांकुर कोशिकाएं पाई जाती हैं, सूक्ष्मांकुर कोशिकाएं पाई जाती हैं और ये सूक्ष्मांकुर मिलकर के ब्रूस बॉर्डर का निर्माण करते हैं, ब्रूस बॉर्डर का निर्माण करते हैं, ब्रूस बॉर्डर का निर्माण करते हैं। और इस ब्रूस बॉर्डर के कारण क्या होता है, जो पीसीटी है इसमें अवशोषणीय जो क्षेत्र है, अवशोषणीय तल है, उसका क्षेत्रफल बढ़ जाता है और बुड इसके क्षेत्रफल बढ़ने के कारण सर्वाधिक अवशोषण है वो इसी भाग में होता है, यानी कि सबसे अधिक मात्रा में अवशोषण वो कौन से भाग में होता है, पीसीटी में होता है। इसका कारण मैंने आपको बता दिया कि यहाँ की जो भित्ति की कोशिकाएं होती हैं उसमें सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं और इन सूक्ष्मांकुर के कारण ब्रूस बॉर्डर का निर्माण हो जाता है और इसी ब्रूस बॉर्डर के कारण अवशोषणीय सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और बढ़ने से जो पीसीटी होती है इस भाग में सर्वाधिक अवशोषण इसी भाग में होता है। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी है, कौन कौन से पदार्थ का अवशोषण है एक बार फिर से देख लेते हैं। अमीनो एसिड, ग्लूकोज, वसीय अम्ल, vitamin, phosphate ion, potassium ion, sodium chloride ion, जल और बाइकार्बोनेट आयन, इनका अवशोषण है वो पीसीटी वाले भाग में या समीपस्थ कुंडलित नलिका वाले भाग में होता है। अब एक चीज़ यहाँ पे ये भी ध्यान रखनी है कि जो H प्लस आयन होते हैं, H प्लस आयन है और यहाँ पर ड्रग्स वगैरह यानी कि दवाया वगैरह है या फिर अमोनिया वगैरह है, ये जो पदार्थ होते हैं ये कोर्टेक्स वाले द्रव में पाए जाते हैं, इस द्रव से ये नलिका के अंदर डाले जाते हैं। अब देखो एक यहाँ पर मुख्य जो प्रोसेस होती है जो आपको ध्यान में रखने योग्य बात है कि पूरी जो वृक्क नलिका है इसमें सक्रिय जो अवशोषण होता है वो सक्रिय अवशोषण इसी भाग में होता है, सक्रिय अवशोषण वो इसी भाग में होता है। और सक्रिय अवशोषण की क्रिया के द्वारा amino acid, glucose, vitamin, sodium chloride ion और फॉस्फेट आयन, इनका अवशोषण वो सक्रिय अभिगमन के द्वारा होता है और जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और तब मैंने आपको nephron की स्ट्रक्चर बताई थी, उसमें बताया था कि जो nephron की भित्ति की कोशिकाएं होती हैं उनकी कोशिकाओं में संक जो माइटोकॉन्ड्रिया है उनकी संख्या अधिक होती है और उन माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा ऊर्जा की प्राप्ति होती है और वो ऊर्जा यहाँ पर काम आती है। यानी कि जो पीसीटी है उसमें सक्रिय अवशोषण की क्रिया होती है, जिसमें अमीनो अम्ल, glucose, vitamin, sodium ion, chloride ion और फॉस्फेट आयन, इनका अवशोषण सक्रिय अभिगमन के द्वारा होता है और जिसके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इस प्रकार से पीसीटी में अवशोषण की क्रिया होती है। अब नेक्स्ट जो आगे आता है वो है आपका हेनले का लूप। देखो यहाँ पर जो निस्यंद आता है वो किस प्रकार का होता है, ये होता है समपरासरी। समपरासरी होता है क्योंकि यहाँ का जो बाहर का और अंदर की जो सांद्रता होती है वो समान होती है। अब यहाँ पर आने के बाद हम बात करें तो लूप ऑफ हेनले की दो भुजाएं होती हैं, ये भुजा कहलाती है अवरोही और ये कहलाएगी आरोही। अवरोही और आरोही। अवरोही भुजा की बात करें तो इसकी भित्ति कैसी होती है, पतली होती है। ये जल के लिए क्या होती है, पारगम्य होती है, जल के लिए पारगम्य होती है और लवणों के लिए अपारगम्य होती है, अपारगम्य होती है। तो इस भाग में यानी कि जो लूप ऑफ हेनले की अवरोही जो भुजा है, इस भाग में सबसे अधिक मात्रा में किसका, जल का अवशोषण होता है। जल का अवशोषण है वो इस भाग में होता है। यानी कि जो लूप ऑफ हेनले की अवरोही भुजा है, डिसेंडिंग लिम्ब है, इस ये जो भाग होता है इसकी जो भित्ति होती है ये जल के लिए पारगम्य होती है और लवणों के लिए अपारगम्य होती है। इस कारण अधिक मात्रा में यहाँ पर जल का अवशोषण होता है। इसके बाद में जो दूसरी ये वाली जो साइड है इसे हम कहते हैं आरोही भुजा। लूप ऑफ हेनले की दूसरी जो भुजा आती है उसे हम आरोही या असेंडिंग लिम्ब कहते हैं। इसकी भित्ति मोटी होती है और ये क्या होती है, लवणों के लिए तो पारगम्य होती है, लवणों के लिए पारगम्य होती है जबकि जल के लिए अपारगम्य होती है। तो इस भाग में क्या होता है, लवणों का अवशोषण होता है, जो आप यहाँ पे देखो देख भी सकते हैं। सोडियम क्लोराइड जो लवण है इनका अवशोषण है वो आरोही भुजा, लूप ऑफ हेनले की जो आरोही भुजा है उसमें सोडियम क्लोराइड का अवशोषण होता है। और जो समीपस्थ कुंडलित नलिका के आगे का जो भाग है अवरोही भुजा, इसमें जल का अवशोषण होता है। और यहाँ पर जल का अवशोषण होने के कारण जो यहाँ पर यहाँ का जो निस्यंद होता है ये किस प्रकार का हो जाता है, ये अतिपरासरी हो जाता है, अतिपरासरी। देखो सबसे पहले जो निस्यंद है वो यहाँ पर आता है अवरोही भुजा में, तो उस समय समपरासरी होता है, लेकिन इस भाग में क्या होता है, जल का अवशोषण होता है। इस भाग में अधिक मात्रा में जल का अवशोषण होता है, इस कारण ये जो विलयन होता है ये किस प्रकार का बन जाता है, जो निस्यंद होता है ये अतिपरासरी बन जाता है, अतिपरासरी बन जाता है। इसके बाद में देखो यहाँ से जो निस्यंद होता है ये जब आरोही भुजा में जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाता है, NaCl का अवशोषण यानी कि लवणों का क्या हो जाता है, अवशोषण हो जाता है। और इस कारण यहाँ पर जाते जाते जो निस्यंद होता है वो अल्पपरासरी हो जाता है, जो दूरस्थ कुंडलित नलिका है उसमें जब निस्यंद जा, जाता है तो वो किस प्रकार का निस्यंद जाता है, अल्पपरासरी निस्यंद जाता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल या दूरस्थ कुंडलित नलिका है इसमें किस प्रकार का पुनः अवशोषण होता है। देखो सामान्यतः हम बात करें इसकी जो भित्ति होती है उसमें सूक्ष्मांकुर कोशिकाएं तो पाई जाती हैं, लेकिन इनमें क्या नहीं होता है, सॉरी सूक्ष्मांकुर कोशिकाएं नहीं पाई जाती हैं। कोशिकाएं वो घनाकार उपकला की बनी होती है, लेकिन सूक्ष्मांकुर जो है वो एब्सेंट होते हैं और इस कारण इसमें यहाँ पर ब्रुश बॉर्डर का निर्माण नहीं होता है। तो यहाँ पर अवशोषण किसका होता है, देखो सोडियम क्लोराइड का अवशोषण होता है, जल का अधिक मात्रा में अवशोषण होता है, बाइकार्बोनेट आयन का अवशोषण होता है। और सबसे मुख्य बात यह है कि नलिका में जो कोर्टेक्स वाले द्रव से पोटेशियम आयन और जो H plus ion है, इन आयनों को नलिका के अंदर डाला जाता है उत्सर्जन के लिए। अब यहाँ पर जब क्रिया होती है तो उस समय एक हार्मोन कार्य करता है जिसे हम एडीएच हार्मोन भी कहते हैं और इसे ही हम एल्डोस्टेरोन कहते हैं। एडीएच या एल्डोस्टेरोन हार्मोन कहते हैं। ये हमारी पीयूष ग्रंथि के न्यूरोहाइपोफाइसिस वाले भाग से स्रावित होता है। इसका देखो कार्य क्या होता है, एडीएच हार्मोन का जो मुख्य कार्य होता है वो क्या होता है, ये जल के अवशोषण में जल के अवशोषण को बढ़ाता है, जल के अवशोषण को बढ़ाता है और के प्लस आयन के उत्सर्जन को बढ़ाता है, सोडियम आयन के अवशोषण को बढ़ाता है, सोडियम आयन के अवशोषण को बढ़ाता है। ये तीनों चीज़ों आपको ध्यान में रखनी है कि एंटीडायूरेटिक हार्मोन या जो एल्डोस्टेरोन हार्मोन है ये जल के अवशोषण को बढ़ाता है और सोडियम आयन के अवशोषण को बढ़ाता है, जबकि पोटेशियम आयन के उत्सर्जन में वृद्धि करता है, पोटेशियम आयन के उत्सर्जन को बढ़ाता है। और एक इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, एडीएच हार्मोन को हम प्राण रक्षक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि प्राण रक्षक या जीवन रक्षक हार्मोन किसे कहते हैं, तो एडीएच हार्मोन को हम प्राण रक्षक या जीवन रक्षक हार्मोन कहते हैं, जीवन रक्षक हार्मोन कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पर देखो NaCl का अवशोषण यहाँ पर होता है, H2O का अवशोषण होता है, बाइकार्बोनेट आयन का अवशोषण होता है, पोटेशियम आयन और H plus ion है ये इस नलिका में यानी कि दूरस्थ कुंडलित नलिका के अंदर डाले जाते हैं। और यहाँ पर जो विलयन होता है वो किस प्रकार का आता, किस प्रकार का अलग परासरी हो जाता है, लेकिन यहाँ पर आते आते किस प्रकार का हो जाता है, समपरासरी। और फिर यहाँ पर जब संग्रह नलिका की बात करें, ये दूरस्थ कुंडलित नलिका में क्या होता है, इन पदार्थों का अवशोषण हो जाता है। और यहाँ पर आपको याद ये रखना है एडीएच हार्मोन को। अब दूरस्थ कुंडलित नलिका में जो निस्यंद जाता है उस समय निस्यंद किस प्रकार का होता है, तो ये होता है समपरासरी, समपरासरी निस्यंद होता है, समपरासरी। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान में ये रखना है कि जो कलेक्टिंग डक्ट होती है संग्रह नलिका होती है, संग्रह नलिका, संग्रह नलिका का जो अग्रभाग होता है, अग्रभाग जल के लिए पारगम्य होता है, जल के लिए पारगम्य होता है, जबकि अंतिम भाग जो होता है, पीछे का भाग होता है, ये यूरिया के लिए पारगम्य होता है, यूरिया के लिए पारगम्य होता है। तो कलेक्टिंग डक्ट या संग्रह नलिका के आगे वाले भाग में किसका अवशोषण होगा? इस भाग में एच टू ओ का अवशोषण हो जाएगा, जल का अवशोषण हो जाएगा। इस भाग में जल का अवशोषण हो जाएगा। और जल के अवशोषण होने के कारण यहाँ पर क्या हो जाता है, जो विलयन जो यहाँ पर यानी कि जो निस्यंद यहाँ होता है ये तो समपरासरी होता है, और जैसे यहाँ पर पहुंचता है यहाँ पर क्या हो जाएगा, अति परासरी हो जाएगा, अति परासरी हो जाएगा। और यहाँ की और इसकी सांद्रता बनाए रखने के लिए क्या होता है, यहाँ पर फिर यूरिया का अवशोषण होता है, यहाँ पर जल का अवशोषण हो जाएगा और जल का अवशोषण होने से यहाँ पर जो निस्यंद प्राप्त होगा वो अति परासरी होगा, अति परासरी। और यहाँ पर फिर यूरिया का अवशोषण हो जाता है, क्योंकि मैंने अभी बताया आपको कि जो अंतिम भाग होता है कलेक्टिंग डक्ट या संग्रह नलिका का, वो यूरिया के लिए क्या होता है, पारगम्य होता है। यहाँ पर यूरिया का अवशोषण होता है कुछ मात्रा में, और यह अवशोषण इसलिए होता है कि यहाँ की सांद्रता और इस नलिका की सांद्रता वो समान बनी रहे, इसलिए ये यूरिया का अवशोषण होता है। और फिर अंत में जब हम मूत्र त्याग करते हैं तो वो मूत्र किस प्रकार का होता है, अति परासरी प्रकार का या अति परासरी मूत्र होता है, जिसमें जल की मात्रा कम होती है जबकि अन्य जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं उनकी मात्रा कम होती है। इस प्रकार से ये होती है मूत्र निर्माण की पहल सेकंड जो क्रियाविधि आती है वरणात्मक पुनः अवशोषण की। इसमें फिर स्रावण आता है, Secretion. Secretion में क्या होता है, कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें हानिकारक पदार्थ जैसे औषधियाँ वगैरह हो गई या कुछ रंगा यानी कि पिगमेंट वगैरह हो गई, क्रिएटिनिन है या यूरिक अम्ल, ये पदार्थ जो इस बोमन संपुट में छन नहीं पाते हैं। क्रिएटिनिन, यूरिक अम्ल, हिप्यूरिक अम्ल और इसके अलावा कुछ अन्य रंगा पदार्थ या जिसे हम पिगमेंट्स बोलते हैं, ये पदार्थ है वो इस बोमन कैप्सूल में छनकर नहीं आ पाते हैं। तो ये पदार्थ क्या होती हैं, इन नलिकाओं के द्वारा समीपस्थ कुंडलित नलिका, हेनले का लूप, दूरस्थ कुंडलित नलिका, इन नलिकाओं के द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं और इस निस्यंद में डाल दिए जाते हैं। यह क्रिया कहलाती है नलिकीय नलिकीय स्रावण। तो लास्ट वाली जो प्रोसेस होती है स्रावण इस प्रकार से होती है। ये पूरा जो टॉपिक हमने समझ लिया। अब इन जितने भी पॉइंट्स बनते हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं वो सभी अब लिख लेते हैं कि किस प्रकार से ये क्रिया संपन्न होती है।
सबसे पहले हम बात करते हैं वरणात्मक पुनः अवशोषण की। ग्लोमेरुलर निस्यंद में यूरिया, यूरिक अम्ल, क्रिएटिनिन आदि उत्सर्जी पदार्थों के साथ ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, कुछ वसीय अम्ल, विटामिन, जल और उपयोगी लवण भी होते हैं। देखो ग्लोमेरुलर जो निस्यंद छन करके बोमन संपुट की गुहा में आता है उसमें यूरिया होती है, यूरिक अम्ल होता है, क्रिएटिनिन, ये उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। इनके अलावा कुछ आवश्यक पदार्थ होते हैं जैसे ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, वसीय अम्ल, विटामिन, जल, उपयोगी लवण जिसमें सोडियम, सोडियम लवण हो गया। इसके अलावा हम बात करें बाइकार्बोनेट है, क्लोराइड लवण है, ये सभी लवण है वो इसमें होते हैं। निस्यंद में रुधिर के जल का लगभग पिचानवे प्रतिशत भाग छनकर आ जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि निस्यंद में रुधिर का जो 95% जल है वो छन करके आ जाता है, लेकिन मूत्र में इसका निष्कासन कितना होता है, पॉइंट आठ प्रतिशत ही होता है। मूत्र में निष्कासन पॉइंट आठ प्रतिशत ही होता है, क्योंकि अन्य जो जितना भी जल है उसका अवशोषण पुनः अवशोषण कर लिया जाता है। अब नेक्स्ट है लाभदायक पदार्थ जैसे अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, विटामिन, जो हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, लाभदायक होते हैं, आवश्यक होते हैं। उनमें अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, विटामिन आदि पदार्थों का वृक्क नलिकाओं द्वारा पुनः अवशोषण कर लिया जाता है। यानी इस निस्यंद में जो कुछ आवश्यक पदार्थ हो जाते हैं जिनमें अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, विटामिन, इन सभी पदार्थों का इन नलिकाओं के द्वारा पुनः अवशोषित कर लिया जाता है। वृक्क नलिकाओं द्वारा उपयोगी पदार्थों का पुनः रुधिर में पहुंचना, वृक्क नलिकाओं द्वारा उपयोगी पदार्थों का पुनः पुनः रुधिर में पहुंचना वरणात्मक पुनः अवशोषण कहलाता है। ये इसकी डेफिनेशन हो गई कि वृक्क नलिकाओं में, वृक्क नलिकाओं के द्वारा उपयोगी पदार्थों का पुनः रुधिर में पहुंचना वरणात्मक पुनः अवशोषण कहलाता है, या इसे हम Salective Re absorbation कहते हैं। पुनः अवशोषण के आधार पर पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर छोटा क्वेश्चन बहुत बार है, NEET या REET जैसे एग्जाम में इनमें पूछा जाता है और compitation exam में भी यहाँ से आ जाता है। पुनः अवशोषण के आधार पर पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं ये एक बार हम देख लेते हैं। पहला है उच्च देहली पदार्थ, दूसरा निम्न देहली पदार्थ और तीसरा हो जाएगा अदेहली पदार्थ। पहले हम उच्च देहली पदार्थ की बात कर लेते हैं कि वे पदार्थ जिनका संपूर्ण अवशोषण होता है, यानी कि ऐसे पदार्थ जिनका पूर्ण रूप से अवशोषण हो जाता है उनको हम मूत्र में नहीं त्यागते हैं, वो क्या कहलाते हैं, उच्च देहली पदार्थ होते हैं। कहने का मतलब है कि जो उच्च देहली पदार्थ होते हैं इनका कंप्लीटली अवशोषण हो जाता है हमारे वृक्क नलिकाओं में। और इसमें कौन-कौन से होते हैं, sodium ion, chloride, chloride ion, potassium, bicarbonate ion है, इसके अलावा अमीनो अम्ल है, ग्लूकोज है, वसी अम्ल है, विटामिन है, ये सभी ऐसे पदार्थ हैं जो उच्च देहली पदार्थ हैं, इनका पूर्ण रूप से अवशोषण कर लिया जाता है। निम्न देहली पदार्थ, ऐसे पदार्थ जिनका कम मात्रा में अवशोषण होता है निम्न देहली पदार्थ कहलाते हैं, यानी कि इन पदार्थों का कम मात्रा में अवशोषण होता है, जैसे यूरिया, जल, खनिज, ये ऐसे पदार्थ होते हैं जिनका कुछ मात्रा में मूत्र के साथ भी बाहर निकाला जाता है, जबकि कुछ मात्रा में इनका अवशोषण भी होता है। नेक्स्ट तीसरा प्रकार के जो पदार्थ होते हैं वो है अदेहली पदार्थ। इन पदार्थों का अवशोषण इन पदार्थों का अवशोषण नहीं होता है, यानी कि ये ऐसे पदार्थ हैं जिनको मूत्र में त्यागा जाता है, ये उत्सर्जी पदार्थ होते हैं और शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं, इसलिए इनको हमारे शरीर से निकालना अति आवश्यक होता है और ऐसे पदार्थ कहलाते हैं अदेहली पदार्थ, जैसे यूरिया, यूरिक अम्ल, क्रिएटिनिन, औषधि, ये सभी पदार्थ होते हैं अदेहली जिनका पूर्ण रूप से अवशोषण नहीं होता है या इन्हें हम पूर्ण रूप से बाहर त्याग दिए जाते हैं। नेक्स्ट आता है वृक्क नलिका के विभिन्न भागों में पुनः अवशोषण, यानी कि वृक्क नलिका के जो भाग है उनमें पुनः अवशोषण किस प्रकार से होता है। पहला है समीपस्थ कुंडलित नलिका, इनको हमने चित्र के द्वारा तो सभी को समझ लिया है, अब जो नोट्स वगैरह बनते हैं आपके वो मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। समीपस्थ कुंडलित नलिका या प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल्स, इसमें देखो पीसीटी की भित्ति में सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं जो मिलकर के ब्रूस बॉर्डर का निर्माण करते हैं और इससे अवशोषणीय सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और इस कारण इस भाग में सर्वाधिक अवशोषण होता है। यानी इन सूक्ष्मांकुर के कारण ब्रूस बॉर्डर का निर्माण होता है और जिससे अवशोषणीय सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और सर्वाधिक मात्रा में अवशोषण है वो सर्वाधिक मात्रा में पुनः अवशोषण या अवशोषण वो किस भाग में होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। नेक्स्ट है समीपस्थ कुंडलित नलिका में potassium ion, sodium ion, chloride ion, bicarbonate ion, phosphate ion, amino अम्ल, ग्लूकोज, इसके अलावा विटामिन है, वसी अम्ल है, इन सभी का पुनः अवशोषण होता है। तो ये आपको ध्यान में रखने हैं कौन कौन से पदार्थ हैं जिनका अवशोषण समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। Potassium, sodium, chloride ion, bicarbonate ion, phosphate ion, amino अम्ल, ग्लूकोज, विटामिन, इन सभी का अवशोषण समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, अकार्बनिक लवण जैसे sodium ion, chloride chloride ion, phosphate ion का अवशोषण सक्रिय अवशोषण द्वारा होता है या सक्रिय अभिगमन द्वारा होता है। ये वे पदार्थ होते हैं जिनके अवशोषण के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। देखो अवशोषण की क्रिया दो प्रकार की होती है, एक तो निष्क्रिय और एक सक्रिय। सक्रिय अवशोषण जो होता है जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है और निष्क्रिय अवशोषण में किसी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है। तो इसमें ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, अकार्बनिक लवण जैसे sodium, chloride ion, phosphate ion का अवशोषण सक्रिय अभिगमन द्वारा होता है और इस क्रिया में एटीपी के रूप में ऊर्जा की आवश्यकता होती है।
समीपस्थ कुंडलित नलिका में जल का अवशोषण परासरण द्वारा होता है। ये भी आपको ध्यान में रखना है कि जल का अवशोषण कौन सी विधि से होता है, परासरण द्वारा जल का अवशोषण होता है। एक चीज़ और यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है कि अमोनिया और H plus ion वे पदार्थ होते हैं जिनको कॉर्टेक्स या मेडुलरी द्रव से समीपस्थ कुंडलित नलिका के अंदर डाला जाता है या निस्यंद में डाला जाता है। समीपस्थ कुंडलित नलिका में 60 से 80 प्रतिशत पदार्थों का पुनः अवशोषण हो जाता है, यानी कि टोटल जो पदार्थ होते हैं उनका 60 से 80 प्रतिशत पदार्थ हैं उनका अवशोषण इस भाग में हो जाता है समीपस्थ कुंडलित नलिका में, यानी कि सर्वाधिक अवशोषण है वो समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। नेक्स्ट आता है हेनले का लूप। इसके दो भाग होते हैं, पहला अवरोही भुजा और दूसरा आरोही भुजा, डिसेंडिंग लिम्ब या एसेंडिंग लिम्ब। आरोही भुजा, अवरोही भुजा की बात करते हैं तो इसकी भित्ति पतली होती है और इसकी भित्ति जो होती है जो जल के लिए क्या होती है पारगम्य और लवणों के लिए अपारगम्य होती है। अवरोही भुजा में रुधिर, प्लाज्मा एवं निस्यंद की परासरण सांद्रता बराबर होती है, यानी कि समीपस्थ कुंडलित नलिका से जब निस्यंद है अवरोही भुजा में आता है तो उस समय परासरण सांद्रता क्या होती है बराबर होती है। यह भित्ति जल के लिए पारगम्य होती है और लवणों के लिए अपारगम्य होती है या फिर कम पारगम्य होती है। अवरोही भुजा की जो भित्ति होती है जल के लिए क्या होती है पारगम्य, लेकिन लवणों के लिए अपारगम्य या फिर बहुत कम पारगम्य होती है। इस भाग में देखो जल के लिए पारगम्य होती है तो इस कारण क्या होता है जल का पुनः अवशोषण होता है और जल का पुनः अवशोषण होने के कारण क्या हो जाता है निस्यंद अति परासरी हो जाता है। निस्यंद में जो विलेय पदार्थ होते हैं वो क्या हो जाते हैं अधिक हो जाते हैं, इस कारण यहाँ की जो सांद्रता है वो अधिक हो जाती है, अति परासरी हो जाता है। जल का अवशोषण है वो अवरोही भुजा में होता है, इस कारण निस्यंद अति परासरी हो जाता है। नेक्स्ट ये दो है। नेक्स्ट है आरोही भुजा या असेंडिंग लिम्ब। इसकी भित्ति मोटी होती है और इसकी भित्ति जल के लिए तो अपारगम्य होती है, लवणों के लिए पारगम्य होती है, यानी कि यहाँ पर जल का अवशोषण नहीं होता है जबकि लवणों का अवशोषण होता है। इस भाग में निस्यंद से अकार्बनिक लवण जैसे सोडियम क्लोराइड आयनों का पुनः अवशोषण होता है। आरोही भुजा में जो निस्यंद में अकार्बनिक लवण पाए जाते हैं जिसमें सोडियम आयन, क्लोराइड आयन, इन आयनों का पुनः अवशोषण वो इस भाग में होता है और इसके अवशोषण की जो क्रिया होती है वो होती है विसरण, यानी कि सोडियम आयन, क्लोराइड आयन इनका अवशोषण विसरण की विधि के द्वारा होता है। निस्यंद संप्रासरी हो जाता है। देखो शुरुआत में क्या हो जाता है संप्रासरी हो जाता है। सबसे पहले जब आरोही भुजा में निस्यंद आता है तो उस समय संप्रासरी आता है, फिर इनमें से क्या हो जाता है सोडियम और क्लोराइड आयन निकल जाते हैं, इस कारण जो विलयन होता है वो अंत में अल्पप्रासरी हो जाता है।
नेक्स्ट दूरस्थ कुंडलित नलिका की बात करते हैं, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल या डीसीटी। इस भाग में जल व लवण, जल और लवण यानी सोडियम आयन, क्लोराइड आयन, इनका पुनः अवशोषण होता है। तो दूरस्थ कुंडलित नलिका में जल का अवशोषण होता है और सोडियम आयन का अवशोषण होता है और क्लोराइड आयन का अवशोषण होता है। और यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि इस भाग में यानी कि दूरस्थ कुंडलित नलिका में एंटी डायूरेटिक हार्मोन एडीएच और एल्डोस्टेरोन हार्मोन है, ये कार्य करते हैं। और इस यह जो हार्मोन होता है ये पीयूष ग्रंथि के न्यूरोहाइपोफि न्यूरोहाइपोफाइसिस भाग से स्रावित होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इस हार्मोन की उपस्थिति में ये इसका कार्य हो जाएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इस हार्मोन की उपस्थिति में जल, सोडियम आयन का अवशोषण होता है, यानी कि जल और सोडियम आयन का तो अवशोषण होता है इस हार्मोन की उपस्थिति में, जबकि के प्लस या पोटेशियम आयन का उत्सर्जन होता है। पोटेशियम आयन का उत्सर्जन होता है और सोडियम और जल का अवशोषण होता है। इस हार्मोन को आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इस हार्मोन को हम जीवन रक्षक हार्मोन भी कहते हैं या फिर इसे हम प्राण रक्षक हार्मोन भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार compitation exam में आया है, अच्छे से तैयार कर लेना इसे। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो नेक्स्ट जो वृक्क नलिका का भाग आता है वो संग्रह नलिका। तो संग्रह नलिका में अवशोषण किस प्रकार से होता है? संग्रह नलिका का अग्रभाग जल के लिए पारगम्य होता है, यानी कि संग्रह नलिका का जो आगे का भाग होता है वो जल के लिए पारगम्य होता है और अंतिम भाग है वो यूरिया के लिए पारगम्य होता है। तो मान लीजिए ये आप कोई भी वृक्क नलिका हो गई तो इसका जो आगे का भाग होता है ये वाला आगे का भाग ये क्या हो जाएगा, जल के लिए पारगम्य हो जाएगा और पीछे का भाग है वो यूरिया के लिए पारगम्य होता है। अग्र भाग में जल के पुनः अवशोषण के कारण निस्यंद अतिपरासरी हो जाता है। देखो जब संग्रह नलिका में निस्यंद आता तो वो समपरासरी आता है, क्योंकि हमने देखा कि जो दूरस्थ कुंडलित नलिका है उसमें आयनों का अवशोषण हो जाता है, अवशोषण होने से निस्यंद समपरासरी हो जाता है। लेकिन जैसे ही संग्रह नलिका के अग्रभाग में पहुंचता है तो वहां पर जल का अवशोषण हो जाता है, जिससे विलयन कैसा हो जाता है, अतिपरासरी हो जाता है। अंतिम भा-, अंतिम भाग में यूरिया का अवशोषण होता है और इस कारण से मेडुलरी, मेडुलरी जो उत्तक द्रव है उसकी परासरण सांद्रता बढ़ जाती है। तो अंतिम भाग में यूरिया का अवशोषण होता है जिससे मेडुलरी उत्तक द्रव की परासरण सांद्रता बढ़ जाती है। इस प्रकार अब हम निस्यंद को यूरिन कहते हैं, यानी अब जो निस्यंद बना है उसे हम यूरिन कह सकते हैं, मूत्र कह सकते हैं। और किस प्रकार का होता है ये, अतिपरासरी होता है। नेक्स्ट जो तीसरे प्रकार की मूत्र निर्माण में चरण आता है वो है Secretion. तो इसमें क्या होता है, रुधिर में कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं, रुधिर में कुछ हानिकारक पदार्थ जैसे रंगा पदार्थ यानी कि पिगमेंट, कुछ औषधियाँ, ड्रग्स वगैरह, ड्रग्स मतलब औषधियाँ को ही कहते हैं हम, यूरिक अम्ल, हिप्यूरिक अम्ल आदि प्रानिस्यंदन के समय ग्लोमेरुलर निस्यंद में नहीं छन पाते हैं। यानी कि ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो कुछ उत्सर्जी पदार्थ आ गए जिनमें यूरिक अम्ल, हिप्यूरिक अम्ल, कुछ औषधियाँ हो गई, कुछ रंगा पदार्थ हो गई, इन सभी पदार्थों का बाहर निकालना अति आवश्यक होता है। जब परानिस्यंदन की क्रिया होती है तो उस समय ये छन नहीं पाते हैं और इस कारण से क्या होता है, हेनले का लूप, समीपस्थ कुंडलित नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका, इन नलिकाओं के द्वारा इन अपशिष्ट पदार्थों को सक्रिय अभिगमन द्वारा nephron की गुहा में मुक्त करती है, मुक्त करती रहती है, यानी कि वहाँ से इकट्ठे करके लाती है और जो nephron की गुहा है उसमें डालती रहती है और इसे ही कहते हैं नलिकीय स्रावण। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको कि जो हमारा रुधिर होता है, कुछ इसमें कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो शरीर से बाहर निकालना अति आवश्यक होता है, लेकिन परानिस्यंदन के समय ये पदार्थ है ग्लोमेरुलर निस्यंद में छन नहीं पाते हैं और इसलिए हेनले का लूप, समीपस्थ कुंडलित नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका, ये क्या करती हैं, इन अपशिष्ट पदार्थों को सक्रिय अभिगमन यानी कि ऊर्जा खर्च होती है यहाँ पर, सक्रिय अभिगमन के द्वारा nephron की गुहा में डालते रहते हैं और इसे ही हम नलिकीय स्रावण कहते हैं। इस प्रकार से ये आपकी मूत्र निर्माण की क्रियाविधि यहाँ पर समाप्त होती है। नेक्स्ट वीडियो में जो सांद्रता वाला जो किस प्रकार से इनमें सांद्रता में परिवर्तन होता है, जिसमें वासा रेक्टा और हेनले का लूप दोनों भाग लेते हैं, काउंटर करंट मैकेनिज्म है, इन सभी के विषय में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।